प्रेम का अमोग अस्त्र कौशल देश में एक बड़ा ही भेंकर डाकू रहता था उसका नाम था अंगुली माल उसने लोगों को मार मार कर उनकी उंगलियों की माला अपने गले में डाल रखी थी इसलिए उसका ये नाम पड़ा उन दिनों कौशल में राजा प्रसेन जीत राजे करते थे अंगुली माल के आतंग से वह बहुत परिशान थे उसे पकड़ने के लिए उसने अपनी पूरी सिनय तैनात कर रखी थी अस्त शस्त्रों का उप्योग किया लेकिन अंगुली माल उनके हाथ नहीं आया एक बार प्रसेन जीत 500 सैनिकों को लेकर अंगली माल को पकड़ने के लिए इधर उधर दोड़ धूप कर रहा था कि उसे पता चला भगवान बुद्ध वहां विहार कर रहे हैं वे उनके पास गया उसके चहरे पर हवाईयां उड़ रही थी बुद्ध ने कहा क्या बात है इतने परेशान क्यों दिखाई दे रहे हो क्या किसी राजा ने तुम पर हमला कर दिया है प्रसेन जीत बोला भंते किसी ने हमला नहीं किया मेरे राज में अंगली माल नाम के डाकू ने तबाही मचा रखी है मैं उसी को पकड़ने की दिन रात कोशिश कर रहा हूँ बुद्ध ने मुस्कुरा कर कहा वह तुम्हारी पकड़ में नहीं आता अच्छा यह बताओ कि यदि वह धर्मात्मा के रूप में तुम्हारे सामने आए तो तुम क्या करोगे मैं उसका स्वागत करूँगा और उसकी सेवा और रक्षा करूँगा प्रसेंजीत ने कहा तब बुद्ध ने पास बैठे व्यक्ति की बाह पकड़ कर उसे राजा के सामने कर दिया बोले यहरा अंगुली माल प्रसेंजीत को काटो तो खून नहीं वे थर थर कापने लगा बुद्ध ने कहा राजन अब तुम्हें इससे डरने की आवशक्ता नहीं है इसके बाद प्रसेंजीत को पता चला कि भगवान बुद्ध के प्रेम और करुणा के आगे आंगुली माल नत मस्तक हो गया उसे नया जनम मिला है अपनी खूंकार वृतियों को त्याक कर वह भीक्षू बन गया है प्रसेंजीत की आखे खुल गई एक शासक के नाते वह मान बैठा था कि सैने और शस्त्र बल से बढ़कर और कोई बल नहीं है आज उसे मालूम हुआ कि प्रेम का मुकाबला धुनिया में कोई ताकत नहीं कर सकती उसने अंगुली माल का बड़े प्रेम से अभिवादन किया और उससे कहा मैं तुम्हारे भोजन वस्तर आवास आदी की विवस्था कर देता हूँ अत्यंत विनम्र भाव से अंगुली माल बोला राजन आप चिंता ना करें मुझे सब कुछ मिल गया है प्रसेन जीत की आखें डबडबा आई और वह श्रद्धा से अवनत होकर वहाँ से चला गया